जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 7 फरवरी 2023 को बुध के राशि परिवर्तन का धनु राशि के लोगों पर क्या प्रभाव देखने को मिलेगा। जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें, इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, सौर मंडल में सबसे छोटा ग्रह बुध है और बुध ग्रह को ग्रहों का राजकुमार कहा जाता है। बुध ग्रह सूर्य के सबसे निकट है। बुध ग्रह को बुद्धि का देवता भी कहा जाता है। यह द्विस्वभावक ग्रह है। कालपुरुष कुंडली में मिथुन और कन्या राशि पर बुध ग्रह का अधिकार है। यह कन्या राशि में उच्च के और मीन राशि में नीच के होते हैं। उत्तर दिशा के स्वामी हैं। सूर्य और शुक्र इनके मित्र ग्रह हैं, लेकिन मंगल और चंद्रमा इनके शत्रु ग्रह हैं। बृहस्पति और शनि इनके समग्रह हैं। व्यापार, बहन, बुआ, अकाउंट, गणित, ज्योतिष, विद्या बुध में ही निहित है। बुध ग्रह अपने गुणों के साथ साथ जिस ग्रह के साथ बैठता है उसके भी फल प्रदान करता है। यह छोटा ग्रह है लेकिन तेज तर्रार ग्रह है। और ज्योतिष में 27 नक्षत्रों में से बुध को आश्लेषा, ज्येष्ठा, रेवती नक्षत्र का स्वामित्व प्राप्त है। और अब बुध ग्रह देवगुरु बृहस्पति के आधिपत्य वाली धनु राशि से निकलकर शनि की मकर राशि में प्रवेश करने वाले हैं। यानी 7 फरवरी 2023 को सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट पर बुधदेव राशि परिवर्तन कर जाएँगे और यहाँ 27 फरवरी 2023 की शाम चार बजकर तैंतीस मिनट तक विराजमान होंगे। और धनु राशि के लोगों के लिए बुध सातवें और दसवें भाव का स्वामी है और इस गोचर काल के दौरान यह आपकी वाणी, धन, कुटुंब आदि के बारे में बताने वाले दूसरे भाव में गोचर करेगा, जहाँ पहले से ही सूर्यदेव विराजमान है। यानी यहाँ आपके द्वितीय भाव में सूर्य और बुध की युति से बुद्धादित्य राजयोग का निर्माण होगा, जो आपकी धन संबंधी समस्याओं को खत्म करेगा। और बुध की यह स्थिति आपके लिए काफी लाभदायक साबित होगी। हालाँकि कुछ क्षेत्रों में कुछ चुनौतियाँ भी आएँगी, कुछ उतार चढ़ाव भी देखने को मिलेगी, लेकिन आप अपनी मेहनत के दम पर उन चुनौतियों को पार करने में सक्षम होंगे और धन लाभ के अच्छे योग बनेंगे। इस दौरान आप अच्छी बचत करने में भी कामयाब होंगे, यानी आपका बैंक बैलेंस भी बढ़ेगा और आत्मविश्वास भी धीरे-धीरे बढ़ेगा।
तो इस दौरान आप अपने कार्य क्षेत्र में अपनी मेहनत के बल पर अच्छा और बहुत कुछ करने में सक्षम होंगे। इस दौरान आपके ऐसे कार्य पूरे होंगे जिनके बारे में आपने सोचा भी ना था। इस दौरान परिवार का, मित्रों का पूर्ण सपोर्ट आपको मिलेगा। आपके उच्च अधिकारी आपकी प्रशंसा करेंगे। इस दौरान आप हाजिर जवाबी होंगे, अच्छे वक्ता होंगे, क्योंकि बुध संचार कौशल के कारक हैं, वाणी के कारक हैं। तो ऐसे में आप अपनी बात को दूसरों से मनवाने में कामयाब होंगे और इससे आपके काम भी बनते हुए नजर आएँगे। आपको अच्छा धन लाभ भी होगा और बुध की यह स्थिति आपको जीवन साथी के माध्यम से भी लाभ प्राप्ति के योग बनाएगी। परिवार में सुख शांति बनी रहेगी, परिवार का भी पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। इस दौरान आपकी वाणी जो है वो बहुत प्रभावशाली होगी। आपकी बोलने की कला लोगों को प्रभावित करेगी, लोग आपकी प्रशंसा करेंगे, समाज में एक अच्छी छवि बनेगी। और बुध की स्थिति आपके अष्टम भाव पर होगी, जो आपके स्वास्थ्य में भी सुधार लाएगी। जीवन में बड़े बदलाव होंगे, कोई पुरानी चली आ रही बीमारी खत्म होगी, जिसका असर आपके व्यापार व्यवसाय पर भी दिखाई देगा। आपका व्यापार व्यवसाय आगे बढ़ेगा, अच्छी उन्नति के योग बनेंगे, लाभ के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे और आर्थिक स्थिति काफी मजबूत होगी। और यहाँ बुध और सूर्य की यह स्थिति आपको परिश्रमी, मेहनती बनाएगी और आपकी मेहनत का परिणाम भी आपको प्राप्त होगा। इस दौरान भाग्य उदय के अनेक अवसर आपको मिलेंगे। नौकरी पेशे से जुड़े लोगों को भी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे और यह समय छात्रों के लिए भी बेहद खास होगा। जो लोग प्रतियोगी परीक्षा की तैयारियों में लगे हैं या अन्य किसी क्षेत्र में तैयारी कर रहे हैं, इस दौरान अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। परिवार में खुशहाली होगी और धन के साथ साथ भाग्य का भी पूरा पूरा साथ मिलेगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।